नमस्कार, Glibs डॉट इन में आपका स्वागत है। प्रदेश की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाओं की दूसरी पेशी आज पूरी हो गई, लेकिन इसके बावजूद भी उनकी बहाली में कोई काम नहीं हो रहा है। प्रांतीय अध्यक्ष पदमावती साहू ने बताया कि आज कलेक्टर नहीं तो उनकी अनुपस्थिति में अपर कलेक्टर रेणुका श्रीवास्तव ने कहा कि अभी कलेक्टर नहीं है, आपकी बहाली का आदेश वही देंगे। हम लोगों को छह भागों में बांट दिया गया है और सभी को क्रमशः 11 से 18 जून की पेशी की तारीख दी गई है। बर्खास्त की गई एक सौ निन्यानवे आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को अभी तक बहाल नहीं किया गया है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाएँ संघ की अध्यक्ष पदमावती साहू ने बताया कि हमें कहा गया था कि अपील करने के साथ ही जल्दी आप लोगों को बहाल कर दिया जाएगा, लेकिन अब हड़ताल खत्म किए एक महीने से ज्यादा समय हो चुका है, लेकिन अभी तक कार्यकर्ताओं को बहाल नहीं किया गया है। पदमावती साहू ने कहा कि शासन को मालूम होना चाहिए कि हमने अपने हड़ताल को खत्म नहीं किया बल्कि स्थगित किया है। आंगनवाड़ी महिलाओं को केवल वैधानिक प्रक्रियाओं में उलझा कर रख दिया गया है। आज भी हम अपनी मांगों पर अड़े हैं। उन्होंने कहा कि अगर मांगे पूरी नहीं हुई तो एक बार फिर से आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे। उन्होंने राज्य सरकार को 15 जून तक का अल्टीमेटम दिया है। आपको बता दें कि 5 मार्च से शुरू हुआ आंदोलन 50 दिन बाद खत्म हुआ था। इस दौरान संघ की सात महिलाओं ने भूख हड़ताल तक की थी। इसके बाद शासन ने उनकी कुछ मांगों को पूरा करने का आश्वासन दिया था, लेकिन अभी तक मांगे पूरी नहीं की गई है। इस मामले को लेकर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाएँ सोमवार को महिला एवं बाल विकास की सचिव डॉक्टर एम गीता से मिलने पहुँची। इसके बाद भी बर्खास्त आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को बहाल नहीं किया जाता तो वे आंदोलन का रास्ता अपना सकती हैं।
जी, आज हमारी दूसरी पेशी थी। एक पेशी चौदह तारीख को हो चुकी है, चौदह मई को आज दूसरी पेशी थी। लेकिन यहाँ आने के बाद फिर वही निराशा, जैसे पूरे प्रदेश भर में चल रहा है। फिर पेशी की डेट आगे बढ़ गई। इनका कहना है कि आ, कलेक्टर साहब नहीं हैं, छुट्टी पर गए हैं और वो शुक्रवार को आएँगे और आप लोग की पेशी ग्यारह जून को होगी। आ, मतलब छः गुटों में बांट दिए हैं, छः समूहों में, और उसके बाद में एक एक करके उनको ग्यारह, बारह, तेरह इस प्रकार से अट्ठारह तारीख तक पेशी को बाँध दिए हैं। जब हमने अपील, शासन के अपील पर आंदोलन स्थगित किया है तो क्यों शासन ऐसे हम लोगों को परेशान कर रही है? क्योंकि दूर दूर से हमारी बहनें आती हैं, उनका किराया लगता है और चार महीने से हमको पेमेंट भी नहीं मिला है। और ख़ास तौर पे बर्खास्तगी को आ, मतलब आपके भोजन के अधिकारों का हनन करके दुहाई देकर हम सबको बर्खास्त कर दिया गया। तो क्या अब डेढ़ महीने हो गए आंदोलन को समाप्त हुए, अभी क्या पूरे प्रदेश भर में भोजन के अधिकारों का हनन नहीं हो रहा है?
महिला सचिव हमारी महिला बाल विकास की, उनसे हमारी सहमति मिली है। तब हम लोगों ने अपना हड़ताल को स्थगित किया है, ख़त्म नहीं किया है। अगर चर्चा के दौरान उन्होंने कहा कि आपकी मांगों पर विचार किया जाएगा, केंद्र द्वारा भेज देंगे और उसके बाद मांगों पर विचार करेंगे और बहाली भी हो जाएगी, तब तक कि आप लोग अपना केंद्र संचालित करें करके और हमारे पूरे सभी जिलों की बहनें केंद्र संचालित भी करना चाह रही है और वैधानिक प्रक्रिया के तहत हम लोगों ने अपील भी कर चुके हैं और उसके बाद सभी जगह में, जैसे कि हमारे रायपुर ज़िले में आज दूसरा पेशी है, तो फर्स्ट में हमको ये बोला गया था चौदह तारीख के पेशी में कि आज बहाली हो जाएगी करके, तो हमारे यहाँ फिर बोला गया कि नहीं, सिर्फ साइन करके चले जाइए, इस दिन आज के दिन में राष्ट्र राष्ट्रपति आ रहे हैं तो आप लोग के बहाली नहीं हो सकती। इस पर भी अगर शासन हमारी बातों को नहीं सुन रही है, अधिकारी नहीं सुन रही है, तो बिल्कुल हम लोग आंदोलित होंगे। हमारा स्थगित हुआ हड़ताल ख़त्म नहीं हुआ है, बहुत जल्दी हम आंदोलन करेंगे अब।
For more information, log on to www.glibs.in.